हाई स्टुडेंट आप सभी को स्वागत है आपके अपने चैनल कॉंसेप्ट विद इसके वर्मा जैसा कि आज जान दें कि प्रतेक संडे को यहां पर आप लोग के सामने आते हैं आज भी संडे है आज भी आप लोगों के लिए काफी बढ़ियां खुस खबरी लेकर आए हैं जैसा कि आप लोग जान दें होंगे कि सिमुवत अला और सैनी का एक्जाम काफी नज़िक है और पहले सिमुवत अला के रिगार्डिंग कुछ आप लोग को बताना चाहते हैं कि उसका अंसर की आ चुका है जैसे कि आप जान रहे होंगे 16 तारी को ही अंसर की अप्लोड समीति के वेवसाइट बिहारवोट ओनलाइं.com पे जो है कर दिया गया था अने जो है अपाति करने के लिए भी लिंक दिया हुआ था कि जो को ऐस्ट अपको गल्ति लगे उस कोर点 पर अपको JACKson कर सकते Campaign तो हमने जो है वीडियो बनाया और उसमें बताया कैसे जो अब्जेक्शन किया जाए कौन-कौन से कोश्चन को जो है अब्जेक्शन किया जाए तो उसमें कहा जाए तो तीन से चार कोश्चन जो है आपका गलत था बिल्कुल गलत उसको कहा जा सकता है और कुछ ऐसा question था जो suspense वाला था, यानि कुल मिलाकर आपको जो है, चार से पांच question जो है उसमें गलत जो है का जा सकता है, क्योंकि suspension वाले question में जैसे कि ऐसा भी उसमें लग रहा है, कि इसका answer जो है, A भी होगा, B भी होगा, लेकिन उसके द्वारे केवल एक ही answer का जो है, द साल नहीं, हर एक साल, हर एक साल जो है, इस टाइब से portion देते हैं, ताकि बच्चे जो है, उसमें उलज जाए, और अपना जो है, किलियर आंक जो है, ना जाने, और हम भी जो है, अपने अनुसार जो है, उसका result देते, यह सोचते हैं, जो परीछा लेने वाले बते हैं, यही पाइब क्लास का फिप्त अश्टेंडर का बच्चो का एक जाम ले रहे हैं, पिर भी उस बच्चो को जो है, गलत-गलत question जो है, तो उसी में जो है, उलज जाए, कभी तदा इतना level जो है, उसको बढ़ा देते हैं, कि मने teacher भी suspense हो जाते हैं, कि answer इसका क्या होगा, कहीं book में कोई भी उसका अंसर जो है खोजने पर डूढ़ने पर नहीं मिल पाता है तो इस तरह से आपको कोश्चन मिलेगा तो इस कोश्चन से आपको लड़ना होगा लेकिन आप बारी है मेंस की जो भी विद्यार्थी आंक जो है आपका अधिक सदी के लाइं होंगे अगर 120 प्लस होना चाहिए जैसे कि हम पिछले वीडियो में कटप उसका बताए है नहीं देखे है तो उसका लिंक जो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है आप देख ले और उसके बाद जो है रिजल्ट जब आ जाएगा कुशी दिनों के बाद जो है इस मंत के लास्ट तर जो है तो उसका तैयारी जो है जो विद्यार्ती दिक प्राप्त प्रप्त किए है जो कटफ हम बताया है उसके सीमा में अगर आ रहे है तो अभी से हैं जो हैं उसके तैयारी में लग जाए हुआ है की जैसे कि मैत जो इसमें को सद्र दिया जाता है गयर वास्तुनिस्त आपको दोस प्रशन दिया जाता है उसके लिए सो अंक यह पर टेक कोश्न दोस अंक का रहता है लेकिन कोसलिका लेवल अगर देखा जाये तो बहूत ही कम रहता है, काफी जो है low उसका level रहता है, लेकिन फिर भी विद्यारती जो है उसमें से portion जो है जो है गलग करदते हैं, एक बात जो हैं, परिछाद Monica जो भी देने जाएगे, उनसे हम पहले ही बात बता दे रहे हैं, उसमें एक portion जो हैं काफी महत पुर्णयों य बढ़ियां से अभी है प्रैक्टिस पुरा कर ले ताकि वहाँ पर गलब कम से कम हो मैं तो हो ही नहीं मतलब उसमें 100 मैं आना चाहिए बाकी जो 1.500 नम्मर का जो एक्जाम होगा आपका 4 विशंगा जैसे उसमें आपका मैत नहीं रहेगा बाकी सारा सब्शक्र रहेगा पेपर 2 में उसमें डेर्ण सोमें कम से कम आप आप जो 130 उंक लाएं और मैत में हैंडे नम्मर और तो आ कि एकदम जो है निश्चिन निश्चिन्त हो जाएंगे कि मेरा जो है रिजर्ट आ जाएगा तो उतना लाने के लिए काफी परिश्रफ करने पड़ेगा क्योंकि मेंस का जो कि सीट है उसमें जो लेने वाला जो सीट ऑपका जान रहें कि व्हाइज हैं तो उसके लिए साथ है और लड़की हैं उनके लिए साथ हैं टोटल एक सो बीस सीट हैं लेकिन उस एक सो बीस सीट के लिए लड़ने लड़ेंगे लेकिन अइसा नहीं है कि आप 120 सीट में एक सीट ले लेंगे तो 60 सीट में ही सोचे कि इसलिए जो है समझे कि हम अपने आस-पास के छो विद्यार्थी को अगर हरा देंगे तब जो है मेरा रिजल्ट जाकर होगा क्योंकि अधिकांस बच्चों का जो है पीटी में जो रिजल्ट आ जाता है तो काफी खूस हो जाते हैं कि मेरा तो रिजल्ट आ लिया लेकिन यह जो आना एक तरह का कहा जाए तो बालू का दिवार बन गया है यानि कि जो पीटी का जो रिजल्ट है वह समझे कि एक तरह से रेत का जो है दिवार बन गया है और उस रेत का दिवार को धाते जो है देरी नहीं लएगा तो इसलिए आप पहले से ही मजबूत उस रेत में सिमेंट मिलाकर दिवार बनाएं इनिट के साथ ताकि वह गिरे न काफी मजबूत सावित हो और उसके लिए रिजल्ट की इंतजार न करें अभी से ही उसका त्यारी में लग जाएं मैं एक फजेसे कि बतायें कि उसमें कैसे बनाना होगा से काफी अपंज बटिया से आप बनाएंगे आपको 10 में 10 अंक मिलेंगे नहीं तो आप जैसे इसे बना देंगे कोई चोर्स अन्य थाइया आयसे स्वेक्त करेंगे लिखने क्या ज्यात करना है तक विडियो के माध्यम से आप लोग को बता धिये हैं आप वहां से उसको देख सकते हैं उसका भी लिंक जैसे डिस्क्रिप्शन में है आप देख सकते हैं और उसके बाद आप जब एक्जाम देने जाएंगे तो निश्चित रूप सम्व कर रहे हैं कि अगर आप अभी सही अगर तैयारी में लगे रहेंगे तो आपका निश्चित एक्जाम में पूर्शन बनेगा और आप भी का कुछ लोग यह बहुते लोग तैयारी कर रहे हैं तो समझे कि वह आपको पीछे पचाड़ने वाले हैं तो क्यों ना आप जो उसको पचाड़ने के लिए आप तैयारी में लग जाए क्योंकि एक बात है एकदम अंदर से इतना इनर्जी रहना चाहिए कहा जाता है कि ना सं संहर्स ना तकलीक तो क्या खाक मज़ा है जिने में समुदर के लहर तको भी रोकलेंगे जब आग लगी थेहीं यानि कि आपको शेया आप लगा ना होगा वहता है क्योंकि हर एक साल देखते हैं कि जो विद्यार्थी 300 अंक में से 290 अंक लाते हैं उन्हीं विद्यार्थियों को ज्यादा तर रिजल्ट देखने के लिए मिलता है बाकी कटेग्री अनुसार जो है उनका जो है कुछ कम भी होता है लेकिन और अगर देखा जाए तो आपको 250 से 90 तक आपको नंबर लाना होगा तो समझ जाए कितना जो है कठीन रहता है और वहीं जो है कोई विद्यार्थी अगर मैंत में एक प्रस्न गलत करते हैं तब बारासो विद्यार्थी हैं उसमें से आप समझे कि कईये सांक्रों विद्यार्थी से आप पीशे हो जाएंगे इसलिए अगर आप चाहते हैं कि हम सिमुतला स्कूल में पढ़ें तो आपको पफुद मेहनब करना होगा अब हम आप लोग को बताते हैं सैनिक स्कूल के बारे में तो सैनिक स्कूल का एड़िट काड जो है अभी तो नहीं आया है लेकिन वह कहां एक्जाम होगा किस सीटी म आपको बता रहा है तो आप वहां पे अप्लिकेशन नमबर डेट बर्थ और एक कैप्चा कोड होता है उसको डाल कर आप वहां पे अपना देख सकते हैं कि मेरा एक्जाम सिटी जो है कहां होने वाला है और इस महीना के लास्ट तक ही जो है लास्ट पहले तक ही आपका एड जो दो शिर्मक की जो पढला में अपढ़े आप वही पढ़ेवए आप रहें जीनिंग कर दो देखें तो आप कि उसी को रहने दे और एक्ट्रक्टिस सेट है किपकरм को परकशन के करे मिस अगर। ऐसे बड़िया है रहते हाँ मिस मार जोंञा तिर स्वाएं में उस्षिय। न भी है अ एक्श। तो आज इतना ही फिर हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जाएंगे के लिए जाएंगे